राकमबा की और से कल 25 सगस को सुभे 9 बजे से आश्टी में धर्ना प्रदर्शन किया गया इस समय राश्ट्रवादी कॉंगरिस पार्टी के नापपूर मंडल अध्यक्ष शाइन भावी हाकीं के नितरत्व में आश्टी के अंबेट कल्चाउप पर धर्ना प्रदर्शन किया गया उनकी मुख्य मांगो के निविदन को चमोर्शी के तहसिलदार नाक्ति लखने स्विकार कर लिया इस समय आश्टी थाने के पुलीस निरिक्षर कुंदन गावडे मौजित थे आश्टी आलापली राश्टी राजमाग सडक की ततकाल मरम्मत की जाए आलापली एहरी महागाव सडक की तुरन मरम्मत की जाए कोन सारी घाटकुर सडक को ततकाल सुधरा जाए और भारी आतायात को रोका जाए आश्टी में वैंगंगा नदी पर पूल का काम ततकाल पूरा किया जाए कोन सरी लोह पर योजना में इस्थानिय बेरोजगार युवाओ को प्राथिमिक्ता दी जाए आलापली से सीरोचा राश्रे राजमार के लिए निविदा प्रक्रिया पूर्ण कर एक महा के भीतर ततकाल कार्य प्रारम किया जाए अन्यथा राजमार पर आवाजा ही रोग दी जाएगी तथा आंदुलन किया जाएगा ततकालीन मुख्यमंत्री देविंद्र फण नविजद्वारा लिए गए निर्णै के कारण जब मेदी गट्टा बान के कारण हमारे किसानों को कोई लाब नहीं हुआ तो सिरोचा तालुका के कई गाओं में बान, क्रिशिक घरों से आने वाले पानी के कारण, बाड के स्थिती के कारण और जानवरों को भी भारी नुकसान हो रहा है यद्यपी सूरजगर लोह अयस्क परियोजना से कच्चा माल ले जाने वाले ट्रक परियावरन मान दंडो का उलंगन कर रहे है उन ट्रकों पर तुरन तिरपाल बान दिया जाना चाहिए आश्टी गाओ को एक नया तालुका घोशित किया जाना चाहिए उपरोक्त मांगो को जल्दी से स्विकार किया जाना चाहिए अन्यथा तीवर आंदोलन होगा ये चेतावनी शाहिन भाबी हकीम महिला अध्यक्ष वनाकपूर मंडल अध्यक्ष रवी वासेकर जिलाध्यक्ष न्सेपी गर्ची रोली रिंकू पापडकर, लिलाधर भारदवाच, न्सेपी युवा कॉंग्रेस दिलाध्यक्ष गर्ची रोली, बबलु भाईया हकेम, नेमाजी घोगरे, न्सेपी यूथ दिलाध्यक्ष वा अन्यकारे करताओ के उपस्थिते में दी गई फिर भी अभी तक काम चुरू नहीं हुआ, इसलिए आज हम लोग ये चक्का जाम कर रहे हैं, आट दिन के अंदर अंदर ये काम चुरू होना चीए, ऐसी हमारी मागनी है, उसके बाद ओला दुछकार जाहिर होना चीए, हमारा जो आलापली से लेके महागाओ, वो एक रास गणेश शिंगाडी की रिपोर्ट है, सुरूची